Hello friends, welcome back to my channel. मैं अपने चैनल HP EXAM CORNER में आप सभी लोगों का स्वागत करती हूँ। I hope आप सभी लोग अच्छे होंगे और आपकी एग्ज़ाम्स की प्रिपरेशन भी अच्छी चल रही होगी। तो फ्रेंड्स, हमने हिस्ट्री की जो सीरीज़ है वो शुरू की हुई है और हम सबसे पहले ANCIENT HISTORY जो है वो कंप्लीट करेंगे। इसकी फ़र्स्ट क्लास ऑलरेडी हो चुकी है, तो आप मेरे चैनल पे जाके प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। मैंने हिस्ट्री की अलग से प्लेलिस्ट बनाई है। तो आज हम CLASS -2 इसकी करेंगे। तो फ्रेंड्स, कल हमने एंड किया था इस क्वेश्चन पे। कल का हमारा लास्ट क्वेश्चन था, जैन साहित्य को क्या कहते हैं? तो फ्रेंड्स, जैन साहित्य को कहते हैं आगम। ये क्वेश्चन हम कल कर चुके थे। तो आज शुरू करते हैं हम, जैन धर्म का प्रारंभिक इतिहास किससे ज्ञात होता है? तो फ्रेंड्स, जैन धर्म के जो प्रारंभिक यानी कि शुरू का इतिहास था उसका पता हमें चलता है कल्प सूत्र से। और कल्प सूत्र क्या है? तो फ्रेंड्स, कल्प सूत्र है जैन धर्म की पवित्र जो पुस्तक है उसे कल्प सूत्र कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कल्प सूत्र किसने लिखी थी? तो फ्रेंड्स, कल्प सूत्र लिखी गई थी भद्रबाहु के द्वारा। भद्रबाहु ने कल्प सूत्र लिखी थी। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, जैन ग्रंथ भगवती सूत्र में किसका विवरण मिलता है? तो फ्रेंड्स, जैन ग्रंथ जो है हमारे भगवती सूत्र, उनमें किस चीज़ का वर्णन मिलता है? तो फ्रेंड्स, जैन ग्रंथ में हमारे महावीर के जीवन कृत्यों के बारे में पता चलता है और समकालिकों के साथ उनके संबंधों के बारे में पता चलता है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स कि भगवती सूत्र किससे जुड़ा है? तो फ्रेंड्स, भगवती सूत्र जैन धर्म से जुड़ा है। ऑब्वियसली जब ये जैन धर्म के बारे में हमें बताता है तो ये किससे जुड़ा होगा? जैन धर्म से जुड़ा होगा। नेक्स्ट है कि अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? Very important question. तो फ्रेंड्स, अर्थशास्त्र किसने लिखा था? चाणक्य ने, ठीक है। और चाणक्य को और किन किन नामों से जाना जाता है? तो चाणक्य को हम कौटिल्य भी कहते हैं और इन्हीं को विष्णुगुप्त भी कहा जाता है। तो ये जो तीनों नाम है वो किसके हैं? चाणक्य के हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि चाणक्य को कौटिल्य भी कहते हैं और इन्हें ही विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है कि अर्थशास्त्र को कितने भागों में बांटा गया है? तो फ्रेंड्स, अर्थशास्त्र को दो भागों में बांटा गया है। कौन-कौन से दो भाग हैं? अधिकरण और प्रकरण, ठीक है। तो फ्रेंड्स, अर्थशास्त्र में कितने अधिकरण हैं? तो पंद्रह अधिकरण हैं और प्रकरण है एक सौ अस्सी, ठीक है। दो भागों में से बांटा गया है जिसमें से पंद्रह अधिकरण है और एक सौ अस्सी प्रकरण है। नेक्स्ट बात करेंगे कि अर्थशास्त्र से किसकी जानकारी मिलती है।
तो फ्रेंड्स, अर्थशास्त्र में मौर्यकालीन इतिहास के बारे में बताया गया है, उससे हमें मौर्यकालीन इतिहास की जानकारी मिलती है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पिछले एग्जाम्स में पूछा जा चुका है। नेक्स्ट है कल्हण द्वारा रचित पुस्तक का नाम। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है फ्रेंड्स ये भी। तो कल्हण ने कौन सी पुस्तक रची थी? उन्होंने लिखी थी राज तरंगिणी, ठीक है, राज तरंगिणी पुस्तक थी। और जो फ्रेंड्स राज तरंगिणी पुस्तक है उसमें क्या है? तो उसमें राज, इसे राजाओं की नदी या फिर इसमें प्रारंभ से लेकर बारहवीं सदी तक के कश्मीर के शासकों का वर्णन है, ठीक है। तो कई बार ये भी क्वेश्चन में पूछा जाता है कि राजतरंगिणी में किसका वर्णन है, तो उसमें बारहवीं सदी तक के जितने भी राजा कश्मीर में जिन्होंने भी शासन किया है उनके बारे में राजतरंगिणी में लिखा गया है। नेक्स्ट बात करेंगे कि अरबों की सिंध विजय का वृत्तांत कहाँ से मिलता है। तो फ्रेंड्स अरबों की सिंध विजय का वृत्तांत हमें चंचनामा से मिलता है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और नेक्स्ट है कि चंचनामा किसने लिखा या चंचनामा किसके द्वारा लिखा गया, तो चंचनामा लिखा है अली अहमद ने, ठीक है। फ्रेंड्स मैं इसमें आपको जितने भी क्वेश्चन कराऊंगी वो एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, पिछले किसी ना किसी एग्ज़ाम्स में ये पूछे गए हैं। तो हर एक क्वेश्चन को आपको ध्यान से पढ़ना है ताकि कोई भी क्वेश्चन जो है आपसे ना छूटे। इसके बाद हम बीच-बीच में इसकी एमसीक्यूज़ भी करेंगे ताकि आपके साथ-साथ में जितना भी आपने पढ़ा है उसकी रिवीजन भी होती रहे। नेक्स्ट है फ्रेंड्स अष्टाध्यायी, जो कि संस्कृत भाषा की व्याकरण की प्रथम पुस्तक है, ठीक है। ये भी पूछा जाता है एग्जाम में कि संस्कृत भाषा व्याकरण की प्रथम पुस्तक कौन सी है, तो वो कौन सी है? अष्टाध्यायी है, ठीक है। अब हमारा सवाल ये है कि अष्टाध्यायी जो कि संस्कृत भाषा व्याकरण की प्रथम पुस्तक है वो किसके द्वारा लिखी गई है, मतलब उसके लेखक कौन है? तो उसके लेखक है पाणिनि, ठीक है। फ्रेंड्स जो अष्टाध्यायी है, वैसे तो नाम से ही पता चल रहा है लेकिन फिर भी मैं बता देती हूँ, अष्ट यानी कि आठ, ध्याय मीन्स अध्याय, मतलब अष्टाध्यायी में हमारे कितने अध्याय हैं? आठ अध्याय हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करेंगे गार्गी संहिता किसने लिखी, तो गार्गी संहिता लिखी गई है कात्यायन के द्वारा, इंपॉर्टेंट है ये भी। नेक्स्ट है गार्गी संहिता क्या है, तो गार्गी संहिता क्या है फ्रेंड्स, ये एक ज्योतिष ग्रंथ है, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए फ्रेंड्स, मुझे पता है कि एंशिएंट जो हिस्ट्री हमारी है वो थोड़ी सी डिफ़िकल्ट है, तो शुरू में हो सकता है आपको समझ ना आए ये, ठीक है। तो आपको दो से तीन बार इसे पढ़ना होगा तभी आपको ये समझ आएगी। फ्रेंड्स मुझे भी क्या लगता था, पहले मुझे हिस्ट्री बहुत ही बोरिंग लगती थी, लेकिन क्या है फिर हम इंटरेस्ट से जब पढ़ने लगते हैं किसी चीज़ को, जब तक हम इंटरेस्ट नहीं लेंगे ना फ्रेंड्स तब तक हमें कोई चीज़ समझ नहीं आएगी। लेकिन जब हम किसी सब्जेक्ट को पढ़ने में इंटरेस्ट लेंगे तो ऑटोमेटिकली क्या है वो चीज़ हमें समझ आने लगती है। और फ्रेंड्स, पूरी हिस्ट्री को पढ़ने के लिए आपको ANCIENT HISTORY पता होना चाहिए कि जो हिस्ट्री है उसकी शुरुआत कहाँ से हुई थी, ठीक है। अगर मैं आपको सीधा ही मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ाने लग जाती तो आपको पता ही नहीं चलता कि कहाँ से क्या शुरू हुआ था। तो इसलिए मैंने ANCIENT HISTORY से शुरू किया है ताकि आपको स्टेप बाय स्टेप सब कुछ पता चलता रहे। तो होपफुली फ्रेंड्स, मैं आशा करती हूँ कि जो मेरी कोशिश है वो ज़रूर कामयाब होगी और आपको समझ भी आएगा। नेक्स्ट बात करते हैं कि गार्गी संहिता में किसका उल्लेख है। तो फ्रेंड्स, गार्गी संहिता में किसका उल्लेख है? भारत पर होने वाले जो यवन आक्रमण, ठीक है। भारत में फ्रेंड्स जितने भी यवन आक्रमण हुए थे उसका जो उल्लेख है वो गार्गी संहिता में है, ठीक है। नेक्स्ट है कि पतंजलि किसके पुरोहित थे? तो पतंजलि पुरोहित थे पुष्यमित्र शुंग के, ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये भी। नेक्स्ट है कि ईरान का राजवैद्य कौन था? तो फ्रेंड्स, ईरान के जो राजवैद्य थे उनका नाम था टेसियस। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हेरोडोटस की पुस्तक का नाम क्या है? तो कल मैंने आपको फर्स्ट क्वेश्चन जो पढ़ाया था वो था कि जो इतिहास है उसके पिता किसे कहा जाता है? तो इतिहास के पिता किसे कहा जाता है? हेरोडोटस को कहा जाता है। तो हेरोडोटस ने फ्रेंड्स कौन सी पुस्तक लिखी थी? तो उन्होंने जो पुस्तक लिखी थी उसका नाम क्या था? हिस्टोरिका, ठीक है। नाम से पता चल रहा है हेरोडोटस हिस्टोरिका, तो इजीली आप गेस कर सकते हो या आपको नाम भी याद रह जाएगा। तो फ्रेंड्स, ये उन्होंने पुस्तक कब लिखी? तो 5वीं शताब्दी में उन्होंने हिस्टोरिका नाम की पुस्तक लिखी थी। और फ्रेंड हिस्टोरिका में उन्होंने क्या लिखा था? तो उन्होंने भारत, फारस या कई बार ईरान भी होता है कि संबंधों का वर्णन इसमें किया गया है। तो हिस्टोरिका में क्या है? भारत या ईरान के संबंधों का वर्णन इसमें हुआ है, ठीक है। नेक्स्ट है कि सिकंदर के साथ आने वाले लेखक। तो फ्रेंड्स, सिकंदर के साथ कौन-कौन से लेखक आए थे? तो उनका नाम था निर्याकस, अनेसीक्रेट्स या अरिस्टोबुल्स, ये भी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट है कि सेल्यूकस निकेटर का राजदूत कौन था? तो फ्रेंड्स, सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था मेगस्थनीज, ठीक है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं ये सारे ही जो भी मैं अब आपको करवाने वाली हूँ। नेक्स्ट है कि मेगस्थनीज किसके दरबार में आए थे? तो फ्रेंड्स, मेगस्थनीज आए थे चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में, ठीक है। फ्रेंड्स, ये सारे लेखक हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ठीक है। सबसे पहला सेल्यूकस निकेटर मैंने आपको बताया कि किसके राजदूत है, मेगस्थनीज के, ठीक है। और मेगस्थनीज किसके दरबार में आए थे? तो चंद्रगुप्त मौर्य, ठीक है। ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा जाता है कि चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में कौन से लेखक आए थे, तो उनका नाम था मेगस्थनीज। तो फ्रेंड्स, मेगस्थनीज ने कौन सी पुस्तक लिखी थी? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो मेगस्थनीज द्वारा लिखी गई पुस्तक का नाम है इंडिका। उन्होंने इंडिका पुस्तक लिखी थी।
नेक्स्ट है फ्रेंड्स हमारे डायमेक्स। तो डायमेक्स किसका राजदूत था, ठीक है? तो ये हमारे अंतियोकस जो लेखक थे उनका राजदूत कौन था? डायमेक्स था, ठीक है। और अंतियोकस किसके दरबार में आए थे? तो अं, जो अंतियोकस है वो आए थे बिंदुसार के दरबार में, ठीक है। ये सारे बहुत इंपॉर्टेंट है फ्रेंड्स, मेगस्थनीज, अंतियोकस, डायमेक्स, ठीक है। तो सभी पता होना चाहिए आपको कि ये सभी कौन लेखक थे और ये किन किन के दरबार में आए थे, ये भी आपको पता होना चाहिए। तो अंतियोकस आए थे बिंदुसार के दरबार में। नेक्स्ट है कि बिंदुसार किस वंश से जुड़ा है? तो बिंदुसार मौर्य वंश से जुड़े हैं। नेक्स्ट है कि डायनोसियस किसका राजदूत था? तो डायनोसियस फेलाडेल्फस का राजदूत था। और फेलाडेल्फस जो लेखक है वो किसके दरबार में आए थे? तो वो आए थे अशोक के दरबार में आए थे, ठीक है। नेक्स्ट है भारत का भूगोल नामक पुस्तक किसने लिखी है? तो फ्रेंड्स भारत का जो भूगोल नामक पुस्तक है वो किसने लिखी है? टॉलमी ने लिखी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये कब है? ये दूसरी शताब्दी में लिखी गई थी, तो ये दूसरी शताब्दी की पुस्तक है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स नेचुरल हिस्ट्री कौन लिखता है? तो नेचुरल हिस्ट्री जो किताब है वो प्लिनी ने लिखी थी, ठीक है। नेक्स्ट अब हम चीनी लेखकों की बात करेंगे कि चीनी लेखक कौन-कौन जो है भारत में आए और कब आए, किसके दरबार में आए और उन्होंने कौन-कौन सी पुस्तक लिखी। तो नेक्स्ट जो फर्स्ट है हमारे फाहियान, ठीक है। फाहियान किसके दरबार में आए थे? तो ये आए थे चंद्रगुप्त सेकंड के दरबार में आए थे। नेक्स्ट है कि फाहियान कौन सी पुस्तक लिखते हैं? तो फाहियान ने पुस्तक लिखी थी, उसका नाम था फोयू की पुस्तक। नेक्स्ट, नेक्स्ट है स्यूगन भारत कब आया? तो ये भी चीनी यात्री थे, ये 518 ईस्वी में भारत आए थे। और स्यूगन किसके दरबार में आए थे? तो ये आए थे सिकंदर गुप्त के दरबार में आए थे। नेक्स्ट है कि हविनसांग किसके शासनकाल में भारत आए? तो ये हो गए आपके तीसरे चीनी यात्री। देखो पहले आए फाहियान, फिर स्यूगन के बारे में पढ़ा हमने और अब है हविनसांग। तो हविनसांग हर्षवर्धन के शासनकाल में भारत आए थे। और ये कब आए थे? तो 629 ईस्वी में आए और कहाँ आए? कपीशा में आए थे ये, ठीक है। कई बार ये भी लिखा होता है कि हविनसांग जो है कौन सी ईस्वी में भारत आए, तो आपको पता होना चाहिए कि 629 ईस्वी में ये भारत आए थे। और कहाँ आए थे? कपीशा आए थे। और किसके शासनकाल में आए थे? तो हर्षवर्धन के शासनकाल में ये आए थे। नेक्स्ट बात करेंगे कि हविनसांग कब से कब तक भारत में रहते हैं। तो फ्रेंड्स हविनसांग देखो ये तो मैंने बता दिया कि 629 में आए थे, तो 629 से 645 यानी कि टोटल 15 इयर्स, 15 वर्षों तक ये भारत में रहते हैं, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, बहुत बार ये पूछा जाता है कि कितने वर्षों तक हविनसांग जो है भारत में रहे थे, तो 15 वर्षों तक रहे थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, ह्वेनसांग के समय नालंदा विश्वविद्यालय के कुलपति कौन थे? तो फ्रेंड्स भारत का सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? नालंदा विश्वविद्यालय है। तो फ्रेंड्स जब ह्वेनसांग नालंदा विश्वविद्यालय आए तो उस समय कुलपति कौन थे? तो ये थे आचार्य शीलभद्र, ठीक है। जो ह्वेनसांग है वो भी नालंदा विश्वविद्यालय में पढ़ने के लिए आए थे। नेक्स्ट है कि ह्वेनसांग कौन सी पुस्तक लिखते हैं? तो फ्रेंड्स ह्वेनसांग लिखते हैं सी यू की पुस्तक, ठीक है, सी यू की पुस्तक लिखी थी। और सी यू की पुस्तक में क्या था, उन्होंने 138 देशों के बारे में लिखा था इस पुस्तक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि इत्सिंग, इत्सिंग भी चीनी लेखक थे, ये कब आए थे भारत? तो ये आए थे 7वीं शताब्दी में, ठीक है। और उस समय राजा कौन था या फिर किसके शासनकाल में ये आए थे? तो देवपाल के, देवपाल के शासनकाल में इत्सिंग आए थे। नेक्स्ट है कि भारत के लिए हिंद या फिर हिंदुस्तान शब्द कौन देता है? ये मैं ऑलरेडी आपको ये क्वेश्चन कल की क्लास में भी करवा चुकी हूँ, लेकिन थोड़ा डिफरेंट वे में मैंने करवाया था। तो इस किसने किया था? मुस्लिम इतिहासकारों ने भारत के लिए सबसे पहले हिंद या हिंदुस्तान शब्द का प्रयोग किया था। नेक्स्ट है फ्रेंड्स, भारत का सबसे पुराना विश्वविद्यालय कौन सा है? तो फ्रेंड्स भारत का सबसे पुराना विश्वविद्यालय मैंने बताया आपको कि नालंदा विश्वविद्यालय। और नालंदा विश्वविद्यालय कहाँ है? तो फ्रेंड्स ये है बिहार में। नेक्स्ट है कि नालंदा विश्वविद्यालय कौन बनवाता है? तो नालंदा विश्वविद्यालय किसके द्वारा बनाया गया था? कुमार गुप्त के द्वारा बनाया गया था। इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन, काफ़ी बार एग्जाम्स में पूछा गया है। नेक्स्ट है कि विश्व का सबसे पुराना विश्वविद्यालय। देखो फ्रेंड्स ये तो मैंने आपको बताया भारत का सबसे पुराना विश्वविद्यालय, लेकिन ये क्या है? वर्ल्ड का सबसे पुराना। तो भारत का सबसे पुराना विश्वविद्यालय पूछा जाए तो उसमें आपका जवाब होगा नालंदा। लेकिन अगर विश्व का सबसे पुराना विश्वविद्यालय पूछा जाए तो वो क्या है? तक्षशिला विश्वविद्यालय। और ये कहाँ है? पाकिस्तान में है, ठीक है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट है कि तक्षशिला जो विश्वविद्यालय है उसके संस्थापक कौन थे? तो उसके संस्थापक थे चाणक्य, ठीक है फ्रेंड्स। तो आज की क्लास को हम यहीं पर एंड करते हैं। होपफुली आपको ये समझ आया होगा। देखो फ्रेंड्स हम धीरे धीरे कंटिन्यू करेंगे ताकि क्या है आप समझ के अच्छे से आगे कंटिन्यू करें, ठीक है। तो मैं थोड़ा थोड़ा आपको करवा रही हूँ ताकि आप इसको अच्छे से 2 से 3 बार पढ़ें और फिर हम आगे बढ़ते जाएं धीरे धीरे। तो होपफुली फ्रेंड्स आपको समझ आया होगा। और फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर कीजिए ताकि फ्रेंड्स मुझे भी कुछ मोटिवेशन मिले और मैं इसी तरह आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियोस बनाती रहूँ। तो thank you friends, thank you for watching my channel and all the best for your next exams.